हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिज़ाइन के बेबी बूट, जिसे बनाने के लिए मैंने दो कलर की वूल ली है और टेन नंबर सलाई ली है। और देखिए इस सॉक्स को आप काफ़ी ऊपर तक भी बना सकते हैं, ये काफ़ी ऊपर तक आ जाएगा क्योंकि इतना देखिए बना हुआ है। ये चार रो बनाई है, ये रो डाल के आप और बड़ा ऊंचा कर सकते हैं या फिर कम करके थोड़ा सा कम कर सकते हैं। और आप यहाँ पे इसमें डोरी भी डाल सकते हैं जिससे बेबी के पैर से खिसकेगा भी नहीं। और यहाँ पे देखिए आप अपने बेबी के हिसाब से इसकी लंबाई को बढ़ा सकते हैं ये रो डाल के। तो यहाँ पे हमने पांच रो ये डाली हैं, आप अपने हिसाब से इसको कर सकते हैं। और देखिए ये जीरो से लेके करीब तीन साल के बच्चे के आ जाएगा। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। ये देखिए वूल को मैंने डबल कर लिया। यहाँ पे मैं सबसे पहले फंदे डालूंगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से सिंपल फंदे डाल रही हूँ मैं, ऐसे दो तीन चार पाँच छः सात, इस तरह से हम इसको छत्तीस फंदे से बना रहे हैं। तो छत्तीस फंदे हम ले लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे छत्तीस फंदे मैंने ले लिए हैं। अब देखिए हम यहाँ पे बॉर्डर बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे ऐसे, वूल को पीछे करेंगे, दो सीधे, दो उल्टे और दो सीधे। पूरी रो हम ऐसे ही बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो हम ये रो कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए मैंने पूरी रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए इधर से जो सीधे हैं उनको हम उल्टी रो में उल्टा बुनेंगे। तो देखिए इस तरह से अब हम यहाँ से ऐसे देखिए इधर से सीधे हैं उनको हम एक फंदा उतार के उल्टा बना लेंगे और जो इस साइड से सीधे हैं उनको हम ऐसे सीधा बनाएंगे। इस तरह से हम यहाँ पे बॉर्डर बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं इस तरह से। ये देखिए यहाँ पे दस रो मैंने ये बॉर्डर बना लिया है, दो उल्टे और दो सीधे का। अब देखिए हम उल्टे तरफ हैं तो यहाँ से हम अब कलर ऐड करेंगे इसमें और यहाँ से हम उल्टा बुनेंगे इसको। ये देखिए इस तरह से एक रो हम उल्टी इधर से बुनेंगे और एक रो उधर से बुनेंगे ऐसे। अब हम उल्टा उल्टा इसको बनाएंगे, लास्ट तक इसको हम ऐसे ही बुनेंगे।
इस तरह से। तो हम ये रो पूरी करते हैं। इधर से एक रो पूरी हो गई। अब देखिए हम इधर से भी इसको एक फंदा उतार के उल्टा ही बनाएंगे ऐसे। तो यहाँ पे ये पिंक कलर से दो रो बना के कंप्लीट करेंगे हम दोनों तरफ की ऐसे। तो हम बना लेते हैं। ये देखिए पिंक कलर की दो रो पूरी हो गई। अब हम यहाँ से चार रो इस ग्रीन कलर से बनाएंगे इस तरह से। इधर से उल्टी पूरी बुनेंगे और उधर से भी उल्टी बुनेंगे इस तरह से। तो ये रो हम लास्ट तक बुनते हैं। ये देखिए ग्रीन की हमने लास्ट तक बुन ली ये रो। अब हम इस फंदे को उतारेंगे, वूल को अपने तरफ करेंगे। यहाँ से हम पूरी रो उल्टा बना लेंगे। तो ये दो रो ग्रीन की इधर से कंप्लीट हो जाएंगी। दो रो हम और बुनेंगे। ये देखिए इधर से हमने ये रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए हम दो रो ग्रीन की और बनाएंगे। इधर से ये उल्टी बनाएंगे और उधर से भी इस रो को उल्टा ही बुन लेंगे। तो यहाँ पे हम दो रो कंप्लीट करके फिर दिखाएंगे। तो देखिए इधर दो गांठ स्टिच आ जाएंगी। ये देखिए यहाँ पे ये चार रो मैंने ग्रीन से कंप्लीट कर ली, दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाते हुए। अब देखिए दो रो हम फिर से ये पिंक कलर की बनाएंगे इसमें। तो उल्टे तरफ से हम फिर से पिंक कलर को ऐड कर रहे हैं। तो देखिए इस तरह से दो रो इसकी बुनेंगे और चार रो ग्रीन की। तो इस तरह से हम ये, ये देखिए इस तरह की चार लाइन यहाँ पे डाल के फिर दिखाते हैं। दो दो रो ये ऐसे आ जाएंगे और एक एक रो ऐसे आ जाएगी। तो ये चार रो कंप्लीट करनी है और पिंक कलर की दो रो इधर से उल्टी और वापस इधर से उल्टी, फिर चार रो हम बनाएंगे ऐसे। तो हम इसको बना लेते हैं फिर दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसकी लंबाई को पूरा कर लिया है। यहाँ से देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच ये पिंक की रो डाली है मैंने। और देखिए टोटल गिनेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदहवीं रो जो है एक ही मैंने बनाई है, उल्टे तरफ से बना के अभी कंप्लीट की है। अब देखिए इस रो में हम फंदा कम करेंगे। तो यहाँ पे हम दो का एक करते हुए जाएंगे। आप इस तरह से भी कर सकते हैं, चाहे सीधा कर लीजिए ऐसे। ये देखिए पूरी रो हम ऐसे ही इसकी बना लेंगे ये वाली। ये देखिए लास्ट तक ऐसे ही बुनते जाएंगे।
इस तरह से देखिए। लास्ट तक मैंने दो का एक करते हुए इसको बुन लिया ऐसे। अब देखिए हम इसकी सिलाई करेंगे। तो इन फंदों को सभी को हम इस तरह से इस सुई पे ले लेंगे। एक भी फंदा छूटना नहीं चाहिए यहाँ पे। ये देखिए इस तरह से सारे फंदे हम ऐसे कर लेंगे। इस तरह से कर लिए और इसको अब हम यहाँ से खींच देंगे। और देखिए इस साइड में जो ये धागा है इसको हम ऐसे पकड़ के इसके अंदर से सुई को निकाल लेंगे ताकि यहाँ पे एक नॉट बन जाएगी। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे ये नॉट आ गई। अब देखिए आप चाहें तो यहाँ पे एक बार और चला सकते हैं। अब हम इसको सीधा तरफ जो है उसको हम अंदर कर देंगे और देखिए इस तरह से हम यहीं से ऐसे सिलते हुए आएंगे। यहाँ से लेके देखिए ये एड़ी ऐसे कवर हो जाएगी और यहाँ से लेके ऐसे, ये देखिए इस तरह से ये सॉक्स बनके कंप्लीट हो जाएगी। तो अब हम यहाँ से ऐसे इसको पकड़ लेते हैं और सिलना स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल इजी है, बहुत ही जल्दी बनके कंप्लीट होती है ये। ऐसे सारी रो है उनको ऐसे ही मिलाते हुए सिलेंगे। देखिए जो रो थी उसको हमने यहाँ पे ऐसे मिला दिया। अब हम एड़ी को मिलाते हुए सिल देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ से लेके हम ऊपर तक इसको सिल देंगे। अब यहाँ पर भी जो रो हैं जैसे उनको हम वैसे ही मिलाते हुए सिल लेंगे। ये देखिए इस तरह से।
अब यहाँ पे ये वाला जो पार्ट्स है इसको भी हम ऐसे ही सिल के कंप्लीट करेंगे। और यहाँ पे हम ये धागा जो है इसको हम थोड़ा सा अंदर करेंगे, उसके बाद नॉट लगा के हम ये कट करेंगे। यहाँ पे हम पहले पक्का कर देंगे, बुल को थोड़ा सा अंदर लाएंगे ऐसे, और यहाँ पे एक नॉट और लगा लेंगे। उसके बाद हम इस धागे से भी नॉट लगा के कंप्लीट करेंगे। देखिए इस सिल के पूरा कंप्लीट हो गया।